अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। तत्कालीन और तात्कालिक दोनों विशेषण हैं। दोनों में काल संज्ञा विद्यमान है। दोनों में तत् सर्वनाम है, दूसरे शब्द में तात के रूप में, जिसका अर्थ है वह या उस। किसी भाषा का वो शब्द जो अन्य भाषा में मूल रूप से प्रयुक्त हो। तत् को तद शक्ल में इन शब्दों में देखिए। तदनंतर उसी के अनंतर, तदुपरांत उसके उपरांत, और तद्भव वो शब्द जो मूल रूप से कुछ विकार या विकास होने के बाद प्रयुक्त हो। तल्लीन उसमें लीन या मग्न में तत् बदलकर तल हो गया है। तन्मय यानी उससे युक्त तल्लीन तत्चित्र में तत् की शक्ल तन हो गई है। तत् के बाद कालीन और कालिक पर अब विचार करते हैं। इन दोनों विशेषणों का अर्थ काल संबंधी है। मिलाइए दीर्घकालीन और दीर्घकालिक। तत्काल क्रिया विशेषण है जिसका अर्थ है तत्क्षण, अविलंब, उसी समय, तुरंत, फौरन। शीर्षक पर वापस चलें। तत्कालीन का मतलब है उस काल का, उन दिनों का। तात्कालिक का मतलब है उसी काल का, तत्काल का। दोनों के प्रयोग का एक उदाहरण सुनिए। तत्कालीन वार्डन को शराबी छात्रों को निष्कासित कर देने की तात्कालिक कार्रवाई से छात्रावास की इज्जत बढ़ी। यहाँ पे तत्कालीन माने उस समय और तात्कालिक माने तुरंत की। तत्कालीन में अर्थ का केंद्र काल पर रहता है, जबकि तात्कालिक में वो तत्काल पर रहता है। तत्कालीन में कालीन पहले है जिसमें तत् जुड़ता है, समकालीन में सम और तत्पश्चात के तत् के समान। तात्कालिक में तत्काल पहले है जिसमें एक जुड़ता है। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।